अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब Nabi e Rahmat Quiz से काफ़ी सवाब हासिल कर रहे हैं। इस क्विज से रिलेटेड बार बार पूछे जाने वाले सवालों के जवाब देने के लिए एक एफएक्यू वीडियो बनाया है। इस वीडियो को अपने फैमिली और दोस्तों से शेयर करना ना भूलें। सबसे पहला सवाल है कि क्या कोर्स खरीदना ज़रूरी है क्विज में पार्टिसिपेट करने के लिए? जी नहीं, आप बिना खरीदे भी क्विज में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आप उतने ही एलिजिबल है जितना परचेज करने वाले हैं। बस कोर्स परचेज करने वालों को सर्टिफिकेट मिलेगा, वो आगे मैं आपको बताऊंगा कि कैसे डाउनलोड करना है। दूसरा सवाल है, क्या एक क्विज हिंदी और इंग्लिश दोनों में अटेम्प्ट करना ज़रूरी है? जवाब है नहीं, ज़रूरी नहीं है, लेकिन अगर आप करना चाहें तो कर सकते हैं, कोई पाबंदी नहीं है। तीसरा सवाल है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में टेस्ट अटेम्प्ट किया तो कौन से मार्क्स काउंट होंगे? जवाब है, जिसमें ज़्यादा मार्क्स होंगे वो मार्क्स काउंट होंगे। चौथा सवाल है कि डिवाइस ब्लॉक क्यों हो रहा है? इसका जवाब है कि आप स्क्रीन रिकॉर्ड या स्क्रीनशॉट लेने की कोशिश कर रहे होंगे या फिर आपका एंड्रॉयड जो है रूटेड होगा, इस वजह से आपका डिवाइस ब्लॉक हो रहा है। पांचवा सवाल है, क्या एक एक वीडियो देख के अटेम्प्ट कर सकते हैं क्विज या सब वीडियोस देखने के बाद ही क्विज अटेम्प्ट करना है? इसका जवाब ध्यान से सुनिए। आप एक एक वीडियो देख के अटेम्प्ट कर ही नहीं सकते, क्योंकि एक बार आपने क्विज शुरू कर दिया तो आप उसको एग्जिट नहीं कर सकते पूरा किए बिना। आपको क्विज अटेम्प्ट करने के बाद सात घंटे मिलेंगे सबमिट करने के लिए। सात घंटे के अंदर आपको सारे सवालों के जवाब देकर सबमिट करना होगा और उसके बाद ही आप एग्जिट कर पाएंगे। इसलिए मेरा मशवरा है कि आप वीडियोस बार बार देखिए, कई बार देखिए, क्योंकि आप 25 अक्टूबर तक वीडियोस देख सकते हैं आराम से, उसमें कोई पाबंदी नहीं है। लेकिन अटेम्प्ट पे क्लिक करने के बाद आपको सात घंटे के अंदर सारे सवालों के जवाब देने पड़ेंगे, उसके बाद ही आप एग्जिट कर सकते हैं। अगला सवाल है, क्विज आज ही खेलना है या 25 अक्टूबर तक कभी भी खेल सकते हैं? जी हाँ, आप 25 अक्टूबर तक कभी भी खेल सकते हैं, इसलिए आराम से वीडियोस देखिए, कोई जल्दबाजी मत करिए, क्योंकि एक बार आपने क्विज अटेम्प्ट पे क्लिक किया तो आपको सात घंटे के अंदर सारे सवालों के जवाब देकर सबमिट करना पड़ेगा। सातवां सवाल है कि क्विज अटेम्प्ट करने के बाद क्या हर एक सवाल का जवाब देने के लिए कोई टाइम लिमिट है? इसका जवाब भी ध्यान से सुनिए। एक बार आपने क्विज अटेम्प्ट पे क्लिक किया तो एक एक सवाल के जवाब के लिए तो टाइम लिमिट नहीं है, लेकिन सारे पचास सवालों के जवाब देने के लिए आपके पास सात घंटे होंगे। सात घंटे के अंदर आपको सारे सवालों के जवाब दे के सबमिट करना होगा। जब आप क्विज अटेम्प्ट पे क्लिक करेंगे तो ये जनरल इंस्ट्रक्शंस के अंदर लिखा हुआ है कि आपके पास टोटल सेवन आवर्स का टाइम है ये क्विज को समाप्त करने के लिए, सबमिट करने के लिए। आठवां सवाल है, क्या मैं दूसरे नंबर से फिर से एक बार टेस्ट दे सकता हूँ? इसका जवाब है हाँ, आप दूसरे नंबर से फिर से एक बार टेस्ट दे सकते हैं।
नौवां सवाल है, अगर मैं उम्रा जीत गया तो क्या मैं अपनी जगह अपने माँ को या किसी और को भेज सकता हूँ? इसका जवाब है जी हाँ, अगर आप उम्रा जीत जाते हैं तो आप अपनी जगह अपने वालिद, वालिदैन किसी को भी भेज सकते हैं, लेकिन जो शर्त बताया गया है कि उसको भारतीय नागरिक होना ज़रूरी है, उस उनका आधार कार्ड होना ज़रूरी है और उनका भारत में होना ज़रूरी है। दसवां सवाल है, क्या गलत जवाब पे नेगेटिव मार्किंग है? इसका जवाब है जी हाँ, गलत जवाब पे माइनस वन मार्क्स कटेंगे और सही जवाब पे दो मार्क्स मिलेंगे। ग्यारहवां सवाल है, क्विज अटेम्प्ट पे क्लिक करने के बाद टर्न ऑफ यूएसबी डीबगिंग लिखा आ रहा है तो मैं क्या करूं? इसका जवाब है, आपको अपने फ़ोन के सेटिंग्स में जाके उसमें डेवलपर ऑप्शंस के अंदर यूएसबी डीबगिंग ऑफ करना पड़ेगा, उसके बाद ही आपका क्विज अटेम्प्ट होगा, वरना आप क्विज अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे। बारहवां सवाल है, अगर बहुत से लोगों के एक जैसे मार्क्स आ गए तो कैसे डिसाइड करेंगे? इसका जवाब ऑलरेडी इंस्ट्रक्शंस में लिखा गया है, कुरा अंदाजी यानी लाइव लॉटरी सिस्टम के ज़रिए नतीजे डिक्लेयर किए जाएंगे। तेरहवां सवाल है, फिफ्थ प्राइज़ में किसी पैम्पलेट पे एयरपॉड्स लिखा है, किसी पैम्पलेट पे ईयरबड्स लिखा है, ये दोनों लिखा है प्राइज़ में अलग अलग पैम्पलेट्स पे, इसमें कौन सा प्राइज़ मिलेगा? इसका जवाब है, अलग अलग कंपनीज वायरलेस ईयरफोन्स को अलग अलग नाम से बताते हैं और हम फिफ्थ प्राइज़ अच्छे कंपनी के वायरलेस ईयरबड्स ही देंगे जो बेहतरीन क्वालिटी के होंगे। सब प्राइस के स्पेसिफिकेशंस इंशाल्लाह जल्दी हम डिस्प्ले करेंगे। फोर्टीन क्वेश्चन है, इस एप्लीकेशन पे अपने प्रोफाइल पे आधार नंबर कैसे अपडेट कर सकते हैं? इस एप्लीकेशन के होम स्क्रीन के ऊपर जो थ्री लाइंस दिख रहे हैं उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको वहाँ पे ऑप्शन मिलेगा एडिट प्रोफाइल। एडिट प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद आपको ऑप्शन मिलेगा पर्सनल डिटेल्स। वहाँ पर आप अपना date of birth, gender, Aadhaar number और आधार कार्ड का इमेज अपलोड कर सकते हैं। अगर आपको अपना नाम भी कोई स्पेलिंग मिस्टेक हुआ है और चेंज करना चाहते हैं तो ईमेल आईडी ऐड करके उसको भी अपडेट कर सकते हैं। और अगर नहीं होता है तो आप हमें चैट में बता दीजिए कि आपको ये चीज़ें अपडेट करनी है और आप हमें मैसेज करके बता दीजिए, हम आपका नेम का स्पेलिंग ठीक कर देंगे। पंद्रहवां सवाल है, इस क्विज़ का मकसद क्या है? इसका जवाब है, हम चाहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को लोग पढ़े, जाने, सुने, समझे और अच्छे से अपनी ज़िंदगी में उतार ले। इसके अलावा आपकी जानकारी के लिए बता दूं, वर्क चैरिटेबल ट्रस्ट रबीउल अव्वल को माह रहमत की तरह मनाता है। माह रहमत यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदाइश का महीना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहमतुल आलमीन कहा गया है। वो दुनिया के लिए रहमत बनकर आए थे, इसलिए उनके उम्मती होने के नाते वर्कर्स जो है वो रहमत का काम करते हैं, लोगों के लिए भलाई का काम करते हैं। इसके अलावा पूरा साल भी करते हैं, लेकिन इस महीने में खास लोगों तक ये मैसेज भी पहुंचाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल आलमीन बनकर आए थे, हर एक इंसान के लिए रहमत बनकर आए थे, सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती होने के नाते हर किसी के लिए रहमत बनना मुसलमानों की जिम्मेदारी है।
सोलहवां सवाल है, कोर्स परचेज करने वाले सर्टिफिकेट डाउनलोड कैसे करें? यानी कि जिन्होंने वन रुपीज़ पे किया है, Nabi e Rahmat Quiz के ऊपर जो वन रुपीज़ लिखा आता है, जिन्होंने भी वो परचेज़ किया है उन लोगों के लिए सर्टिफिकेट डाउनलोड कैसे करना है ये यहाँ पे वीडियो में दिखा रहा हूँ। आप देख लीजिए, होम स्क्रीन है। होम स्क्रीन पे ये जो तीन लाइन्स है, तीन लाइन्स पे क्लिक करेंगे तो आपको यहीं पे सर्टिफिकेट्स का ऑप्शन दिखाई देगा। आप इस पे क्लिक करेंगे तो आपने जितने भी यहाँ पे कोर्सेज किए होंगे और आगे जो भी करेंगे तो सारे सर्टिफिकेट्स आपको यहीं पे डाउनलोड के लिए मिलेंगे इंशाअल्लाह। अगर आपने अभी तक Allama Syed Abdullah Tariq साहब के फेसबुक और यूट्यूब को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके सब्सक्राइब करिए, क्योंकि इस क्विज़ के नतीजे जो है फेसबुक पर और यूट्यूब पर उन्हीं के चैनल पर लाइव होंगे। अगर ज़रूरत पड़े तो क्विज़ के रिजल्ट से पहले एक और वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर होंगे। तब तक दुआ में दरख्वास्त, अल्लाह हाफिज़।